मायवती भारतिय लोकतंद्र का एक चमतकार और करोडो दलितों के लिए स्वाभी मान की हुंकार मायवती का नाम लिये बिना भारतीय राजनेतिक इत्यास पूरा नहीं हो सकता दिल्ली की तंगलियों से निकलिये किवा दलित महिला ने अपने बलबूते राजभवन तक का सफर तै किया देश की पहली दलित महिला मुख्यमंत्री बनी हर विरोध सहा मनुवादियों की गालिया खाई सियासत के दाव पेच देखे कभी इंकाउंटर होने से बाल बाल वची तो कभी जान लेवा हमले से लेकिन मायवती किसी चटान की तरह खड़ी रही चलिये मेरे साथ मैं हूँ सुमिछ चोहान और आज मैं आपको बता रहा हूँ मायवती की जिन्दगी के सफर की पूरी दास्तां मायवती की 25 अंसुनी कहानिया और ऐसी कई कहानिया जो आपने पहले कभी नहीं सुनी होंगी मायवती का जन्दिली के इंद्रपुरी अलाके में 15 जनवरी 1956 को हुआ था 1975 में मायवती ने दिली युनिवर्सिटी से पॉलिटिकल साइंस और एकॉनोमिक्स में बी ए की डिगरी हासिल की उसके बाद उन्होंने बीड की पड़ाई की और बतोर टीचर काम करते हुए डियू से अपनी अलिल्बी की डिगरी भी हासिल की मायवती यूपीसी के परिक्षा पास करे का ये सफसर बनना चाहती थी और उसके लिए तैयारी भी कर रही थी लेकिन मानेवर कांशीराम साहब के कहने पर मायवती ने अपना घर और सपना दोनों छोड़ दिये मायवती और मानेवर कांशीराम की पहली मुलाकात की कहानी भी बेहत दिल्चस्प है 1977 की एक सर्द रात में मानेवर कांशी राम दिली के इंदरपुरी इलाके में प्रभु दयाल जी के घर पहुंचे थे मायवती उस समय लाल्टेन की रोश्णी में पढ़ाई कर रही थी मानेवर ने उनसे पूछा तुम क्या बनना चाहती हो इस पर मायवती ने कहा मैं आईएस अफसर बनना चाहती हूँ ताकि अपने समाज के लिए कुछ कर सकूँ मायवती की इस जवाब पर कांशी राम साहब ने कहा मैं तुम्हे उस मुकाम पर ले जाऊंगा जहां दरजनों आईएस अफसर तुमारे सामने लाइन लगा कर खड़े होंगे तुम तै कर लो तुमें क्या बनना है दरसल इस मुलाकात से एक दिन पहले मायवती दिल्ली के कॉंस्ट्यूशन क्लब में भाशन दे रही थी मायवती ने मन से ही कॉंग्रेसी नेता राज नारायन को दलितों को बार-बार हरीजन कहने पर बुरी तरह लताड़ा था 21 साल की लड़की का ऐसा रुख देखकर ही मान्यवर काशिराम साहब मायवती से काफी प्रभावित हुए थे मायवती के पिता प्रभु दयाल पोस्ट ओफिस में कलर थे और वो चाते थे कि उनकी बेटी पड़ लिकर आईएस बने लेकिन जब मायवती ने काशिराम जी के साथ जाने का ने ने लिया तो प्रभु दयाल जी काफी दुखी हुए उन्होंने ये तक कह दिया कि अगर ये रास्ता चुनना है तो मायवती को घर छोड़ना पड़ेगा इस कठोर फैसले के बाद मायवती ने घर छोड़ दिया और मानेवर काशिराम साहब के साथ वो चल पड़ी सियासत के उस सफर पर जिसका सपना देखना भी भारत के दरीतों के लिए किसी मुश्किल से कम नहीं था मानेवर काशिराम साहब रणनीती बनाने में माहिर थे तो मायवती एक तेज तर्रार वक्ता थी उनकी भाशन शैली ऐसी थी कि सुनने वाले जो उससे भर जाते थे मायवती और काशिराम की जोड़ी ने बड़ी तेजी से संगठन का विस्तार किया और अपने सियासी सपने को पूरा करने के लिए आबादी के लिहाद से देश के सबसे बड़े सूबे उत्रपरदेश को चुना 1984 में बहुजन समाज पाटी की स्थापना हुई दिली के रामडिला मैदान में मानेवर काशिराम और मायवती ने डेश के बहुजनों की तकदीर बदलने के हुँ कार भरी और इस तरह से मायवती चुनावी राजनीती में पूरी तरह से सक्रिय हो गई इस बारे में मायवती ने कहा था मैंने राजनीती में आने का जो फैसला किया तो मुझे दूसरे नेताओं की तरह राजनीती विरासत में नहीं मिली हमारे परिवार में कोई राजनीती में से नहीं है दूर दूर तक हमारे रिष्टे नातों में भी कोई राजनीती में नहीं है सियासत में कुछ भी असान नहीं होता और अगर आप भारतिय समाज की जातिय संरचना में सबसे निचले पायदान से उपर उठने की कोशिश करते हैं तो मुश्किले और भी बढ़ जाती हैं मायवती को भी शुरुआत में कई बार हार मिली लेकिन वो रुकी नहीं मायवती ने पहली बार 1984 में केराना से लोकसभा चुनाव लड़ा लेकिन हार गई उसके बाद 1985 में बिजनोर और 1987 में हरीदुआर से भी उन्हें हार ही मिली लेकिन 1989 के उप चुनाव में मायवती बिजनोर सीट से चुनाव जीत कर देश की संसत के अंदर पहुँच गई 1989 के आम चुनाव में BSP को तीन और 1991 के चुनाव में दो सीटे मिली थी गेस्ट आउस कांड में मायवती पर हुए जानलेवा हमले के बारे में तो बहुत से लोग जानते होंगे लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक वक्त ऐसा भी आया था जब मायवती का एंकाउंटर होने वाला था दिसंबर 1991 के एक सर्ब सुबह करीब साड़े चार बजे थे यूपी के प्रियाग स्टेशन पर ट्रेन से एक महिला कैदी को नीचे उतारा गया इस तरह से उस महिला कैदी की जान बचपाई जिस महिला को पुलिस वाला मारना चाता था उसका नाम था मायवती मायवती के करीबी रहे सर्वर हुसेन ने इस किस्से के बारे में बताया था दर असल उस दिन मैयवती की लखनौ हाई कोर्ट में पेशी के बाद एलाबाद की नैनी सेंटरल जेल में वापसि हो रही थी बुलन शहर में मतपत्र देखने को लेकर मायवती और डियम में छीना जप्टी हो गई थी और उसी केस में उन्हें इलाबाद की नैनी सेंट्रल जेल में रखा गया था मायवती एक माहिर वक्ता थी और इस वज़े से बोजन समाज में उनकी लोग प्रियता तेजी से बढ़ती चली गई कांशीराम जी के सायोग से मायवती ने सियासत के दाओं पेच सीखे और 1993 में समाजवादी पार्टी के साथ मिलकर यूपी में चुनाव लड़ा और सरकार बना ली उस समेक नारा काफी मशूर हुआ था मिले मुलायम कांशीराम हवा हो गए जैश्रीराम यूपी में गड़बंदन सरकार बनाने के बाद 3 अप्रेल 1994 को मायवती राज्यसवा पहुँच गई उच सदन में बीएसपी की वो पहली सांसत थी 1995 में बीएसपी ने समाजवादी पार्टी से नाता तोड़ लिया और ये मायवती के लिए एक निरनाए एक साल बना मायवती ने कहा कि सपा समर्थक उनकी हत्या करना चाहते थे गैस्टाउस कांड के बारे में मायवती ने कई बार कहा कि वो इस कांड के लिए मुलायम सिंग यादव को कभी माफ नहीं करेंगी भाजपानेता लाल जी टंडन के कहने पर ब्रहमदत तिवारी ने गैस्टाउस पोच कर मायवती को बचाया था जिसके बाद लाल जी टंडन मायवती के धरम भाई बन गए मायवती ने बाकायदा राकी बांध कर लाल जी के प्रती अपना रिष्टा जाहिर किया था कहते हैं बीजेपी और बीएसपी के गड़ बंदन में भी लाल जी निरना एक भूमी का निभा रहे थे और मायवती को सीम बनाने में भी उन्होंने मदद की थी 1995 में राजयपाल ने मुलायम सिंग यादव को बाहर का रास्ता दिखा दिया और मायवती बीजेपी की मदद से यूपी की मुख्य मंत्री बन गई सीम की कुर्सी तक पहुंचने वाली वो देश की पहली दलित मैला थी तब देश के प्रधान मंत्री वीपी नरसिमा राव ने इसे लोगतंत्र का चमतकार कहा था लेकिन उनकी सरकार सिर्फ चार माईने ही चल पाई बीजेपी ने समर्थन वापस ले लिया और मायवती की पहली सरकार चार माईने में ही गिर गई मायवती को करीब से जानने वाले लोग ये भी मानते हैं कि बहन जी को समझना काफी मुश्किल है मायवती सियासत की एक मंजी हुई खिलाडी है जिनोंने फर्स से आर्ष तक का सफर अपनी सूझ भूज और संघर्ष के दम पर तै किया सियासी गुणा भाग में भी मायवती सटीक निशाना लगाती है 1996 में BSP ने UP की 425 सीटों पर चुनाव लड़ा लेकिन महद 66 सीट की जीत पाई लेकिन BJP के साथ दूसरी बार गड़ बंदन हुआ और 1997 में मायवती ने दूसरी बार UP के मुख्यमंत्री पदकिशपत ली BJP के शर्थ ही कि 6 महीने बाद उनका सियम बनेगा लेकिन 6 महीने पूरे होने के बाद मायवती ने बीजेपी से समर्थन वापस ले लिया बाद में BJP ने किसी तरह अन्य दलों के साथ मिलकर सरकार चलाई 2002 में मायवती ने बीजेपी के साथ मिलकर तीसरी बार यूपी के मुख्यमंत्री की कुर्शी हासिल की लेकिन ताज कोरिडोर केस में वित्य गड़बडियो कारोप लगने के बाद मायवती ने साल 2003 में मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया मुलायम सिंग यादो ने बीजेपी के बागियों के साथ मिलकर यूपी में सरकार बना ली साल 2003 में बोजनों के मर्सिहा मान्यवर काशिराम साहब को ब्रेन स्ट्रोक हो गया लगातार काम करने और यात्राएं करने के कारण उनकी तब्यत बिगड़ती ही जा रही थी इसके बाद मायवती को 2003 में बीजेपी का रास्टी अध्य चुना गया और वो पिछले 19 साल से बीजेपी की सबसे बड़ी नेता के रूप में काम कर रही है मायवती और काशिराम साहब के रिष्टे को लेकर भी सवाल उठते रहे अक्सर उनके चरितर पर भी दाग लगाने की कोशिश की गई दोनों के बारे में ना जाने कैसी कैसी बाते की गई लेकिन इससे मायवती विचलित नहीं हुई एक इंटर्वियू में मायवती ने इस बारे में पूछे गए सवाल के जवाब में कहा था जब कोई त्याग करके आगे बढ़ता है तो विरोधियों के पास एक ही मुद्दा होता है कैरेक्टर को लेके बदनाम करना मानेवर काशिराम जी को मैं अपना गुरू मानती हूँ और वो मुझे अपना शिश्य मानते हैं 2001 में मानेवर काशिराम ने मायवती को अपना उत्रादीकारी खोशित किया उन्होंने इस बारे में कहा था मुझे लगा कि अगर इनको आगे बढ़ाने का मोका दिया जाए तो राजनिती में ये काफ़ी आगे बढ़ सकती है राजनिती में बढ़ने की जो खूबिया है वो कुछ खूबिया मुझे इन में नज़र आई करीब दो साल तक बेश्तर पर रहने के बाद काशिराम जी साल 2006 में चल वसे काशिराम साहब के महापरी निर्वान से मायवती को सबसे बड़ा धक्का लगा लेकिन मायवती अपने सियासी सफर में आगे बढ़ती रही 2007 में मायवती ने वो करिश्मा कर दिखाया जिसकी उमीद शायद ही किसी को थी मायवती ने सोशल इंजिनरिंग की ऐसी करामा दिखाई कि दलित और ब्रहमन वोटर साथ हाए और मायवती पूर्ण बहुमत के साथ यूपी की मुख्यमंत्री बन गई मायवती ने बहुजनों को राजनितिक सत्ता में पहुचाने के बाद सामाजिक न्याई की गैरेंटी देने का काम किया उन्होंने यूपी में प्राइवेट सेक्टर में भी दलितों के लिए 30 परतिश्य तारक्षन लागू कर दिया उन्होंने सबका साथ और सबका विकास फोर्मूले पर अमल किया एक इंटर्व्यू में उन्होंने कहा था 2007 में मेरी सरकार बनने से पहले मुलाइन सिन यादों की सरकार थी और उन्होंने भरतियों पर रोक लगा रखी थी मेरी हुकूमत में मैंने वो बैन हटाया और करीब 30 लाग अपरकास्ट लोगों को नौकरी दी 20078 के दोरान मायवती सबसे ज़्यादा इंकम टेक्स देने वालों में 20 वे नमबर पर थी उन्होंने करीब 26 क्रोड रुपए सिर्फ इंकम टेक्स के तोर पर भरे थे 2001 में उनकी एक करोड की घोशे ताये 2007 में 50 करोड हो गई थी मायवती ने कहा कि ये रकम पार्टी के कार्यकरताओं ने उन्हें बतोर डोनेशन दी थी आयसे अधिक संपती के मामले में CBI ने मायवती के खिलाफ जान शुरू की और उन्होंने UPA सरकार से समर्थन वापस ले लिया मायवती ने कहा कॉंग्रेस अपनी सरकार बचाने के लिए CBI जैसी उच जांच एजनसी का दुरूपयोग करके मेरे उपर राजनेतिक दबाव बनाने की पूरी कोशिश कर रही है मायवती ने अपने चोथे कार्यकाल में बहुजन इतियास को जीवित करने के लिए भी काफी काम किया चाहे नोईडा में दलित प्रेनास्थल हो या फिर लखनो का जुक्तरम बीटकर पार्क मायवती ने बहुजन नायक नाइकाओं के सम्मान में एतियासी काम कर दिखाया जिन बहुजन नायक नाइकाओं को इतियास में कभी उचित सम्मान नहीं मिला था मायवती ने उनकी शाहंदार प्रतिमाई लगा कर बहुजन समाद से उनका परीचे कराया स्टेच्य ओफ यूनिटी को एकता और दलित नायक नाईकाओं की मूर्तियों को फिजूल खर्च बताने वाले लोग अक्सर मायवती पर हमलावर रहते हैं लेकिन आज उनके काम की तारीव हर जगे हो रही है जा माय मुक्यश रिषी यहां शूटिνंग करने आया हूँ लखनाओं में सीरीज का नाम है तबाइफ यह पार्क देखने माया हूँ रमेटकर पार्क देखने आया है। बहुत अच्छा बनाया है बहुत खूबसूरत है और बहुत अच्छी स्चेरिटी भी लगी एक दम कुछ लोगों को सिर्फ मायवती के बनाए पार्क ही नजर आते हैं लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि मायवती के कार्यकाल में ही यूपी ने विकास किरफ़तार हासिल की थी आज नोईडा और ग्रेटर नोईडा यूपी की शान है इसे मायवती नहीं विक्सित किया था चाहे नोईडा मेट्रो हो या फिर ताज एक्सप्रेस वे या गंगा एक्सप्रेस वे मायवती ने तमाम ऐसे काम कर दिखाए जिने बाकी पार्टिया सिर्फ चुनावी घोशना पत्रों तक ही सीमित रखती हैं साल 2012 में भारत का पहला फोर्मुला वन रेसिंग ट्रेक यानि बुद्धा इंटरनेशनल सर्किट नोईडा में खुला और मायवती ने अपने हाथों से विजेताओं को ट्रोफी दे करी थी आसरच दिया आज बुद्धा इंटरनेशनल जैसा नायाब दोफा दिया नोईडा को श्यांदार अस्पताल भी मिले लेकिन फिर भी कुछ लोगों को सिर्फ और सिर्फ पार्खी नजर आते हैं मायवती के शाशनकाल में एक सबसे बड़ी खास बात ये रही कि यूपी में अपराद पर लगाम लगी आकड़े बताते हैं कि मायवती ने जब-जब यूपी की सीम की कुर्सी समभा ली तब-तब अपराधी सलाखों के पीछे नजर आए साथ ही मायवती के शाशनकाल में कभी भी हिंदो मुस्लिम दंगे नहीं हुए मायवती ने एक कुशल प्रशास्त की भूमी का निभाई मायवती के हिस्ट्राइल के पीछे भी एक कहानी है एक इंटर्व्यू में उन्होंने बताया था मायवती ने जो करिश्मा 2007 में कर दिखाया था उसे वो 2012 में नहीं दोरा पाई और अखिलेश यादव ने यूपी की सत्ता उनसे चीन ली इसके बाद मायवती राज्यसवा आ गई लेकिन सहरनपुर हिंसा पर जब उन्हें सदन में अपनी बात तक नहीं रखने दी गई तो उन्होंने राज्यसवा की सदस्ता से ही इस्तीफा दी दिया अपने समाज के हितों के बाद में अपने समाज के हितों के बाद उनके हितों के प्रोटेक्ट नहीं कह सकती है उनके जुल्म जाते हितों के बाद अके मैवति ने कहा था कि जब एक डलीत की बेटी चार चार बार यूपी कि सियम बन सकती तो देश की पीयं क्यों नहीं बन सकती भारतית सियासत में मैवती को पीम माटीरियल माना जाता रहा है लेकिन उनकी रहा और भी मुशकिल होती जा रही दोजा चोदा में जब नरेंद्र मोदी को बीजेपी ने पीम पद काउमेदवार घुशित किया तो विपक्षी पार्टिया राहूल गांदी को यूपीय का चैरा बनाने पर राजी नहीं थी ऐसे में सब की नजरे मायवती पर थी कि उनके नाम पर किसी को दिक्कत नहीं होगी और एक दलित की बेटी नरेंद्र मोदी को टक कर दे सकती है लेकिन बीएसपी ने अकिले ही यूपी की 80 सीटों पर उमीदवार उतारे देश में तीसरे नंबर पर वाट शेर हासिल किया लेकिन एक भी सीट नहीं जीत पाई 2017 के यूपी विधान सबा चुनाओं में भी मायवती की पार्टी बीएसपी बुरी तरह हारी और महज 19 सीटी जीत पाई इसके बाद 2019 के लोग सबा चुनाओं के मद्दे नजर मायवती ने समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव से हाथ मिला लिया यूपी की सियासत में ये किसी चमतकार से कम नहीं था सियासत पर नजर रखने वालों ने कयास लगाए कि अगर यूपी में मागट बंदन अच्छी सीट जीत गया तो मायवती का पीम बनना लगभगते है मायवती ने गैस्टाउस कांड का दर्द भी भुला दिया और वो मुलायम सिंग यादव के साथ मंच पर नजर आई लेकिन हाथी और साइकल के साथ आने पर भी नतीजे मन मुताबिक नहीं आए बियस्पी ने सिर्फ 10 सीटे जीती तो एस्पी महेज 5 सीट पर ही सिमट गई और एक बार फिर से दोनों पार्टियों के रास्ते अलग-अलग हो गए 15 मार्च 2020 को नोईडा में भीम आर्मी चीफ चंद शेकर आजाद ने आजाद समाज पार्टी का गठन किया यूपी की दलित राचनिती में ये एक बड़ा दखल है जो मायवती की दलित राचनिती पर असर डाल सकता है लोग मानते हैं कि इससे दलित वोटो का बटवारा हो सकता है लेकिन मायवती अपने हिसाब से ही रणनीती तयार कर रही है आइरन लेडी के नाम से मशूर मायवती को जानने वाले लोग मानते हैं कि बहनजी के लिए कुछ भी असंभव नहीं है अब मायवती के असली और सबसे मुश्किल परिक्षा 2022 के यूपी विदानसबा चुनाव में हुनी है मायवती एक ऐसा किर्दार हैं जिनकी शक्सियत का अंदाजा सिर्फ चुनावी नतीजों के अधार पर नहीं लगाया जा सकता ये उनके व्यक्तित्व को कम आखने जैसा होगा लेकिन ये भी सच है कि सियासत में नतीजों से बढ़ कर कुछ नहीं होता अगर मायवती 2022 के यूपे विदानसभा चुनाओं में कोई चमतकार कर दिखाती हैं तो निश्य तोर पर भारत की दल्क राचनिदी का भविश्य एक बार फिर से मायवती के बरों से ही तै होगा अगर ये विडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें अगर आप ये विडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें अगर आप ये विडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को भी जरूर लाइक करें इसके लावा आप हमें इंस्ट्राग्राम और ट्विटर पर भी फोलो कर सकते हैं अगर आप अमेड करवादी पत्रकारिता को आगे बढ़ाना चाते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी गई जानकारी पर हमारी आर्थिक मदब भी कर सकते हैं मैं हूँ सुमिछ चोहान और इस विडियो को बनाने में मदद कर रहे हैं मेरे सयोगी, अन्शो और अज्रा परवीन जै भीम, जै भारत